एक कहानी यह भी एक आत्मकथ्य है, यानी बायोग्राफी है, जो मनु भंडारी की है। इसमें उन्होंने अपने जीवन की उन घटनाओं का वर्णन किया है जो उन्हें लेखिका बनाने में सहायक हुई। इस पाठ में छोटे शहर की युवा होती लड़की की कहानी है जिसका आज़ादी की लड़ाई में उत्साह देखते बनता है। लेखिका में संगठन क्षमता भी बहुत है, यानी मिलजुल कर रहने की क्षमता और विरोध करने का स्वरूप भी उसमें है। उनका जन्म मध्य प्रदेश के भानपुरा गांव में हुआ था, परंतु उसका बचपन अजमेर के ब्रह्मपुरी मोहल्ले में गुजरा था। उनका घर जो था वो दो मंजिला था, जिसमें नीचे पूरा परिवार रहता था, ऊपर की मंजिल में उनके पिताजी का साम्राज्य था। अजमेर से पहले वे लोग इंदौर में रहते थे। इंदौर में उनका परिवार प्रतिष्ठित परिवारों में से एक था। वे शिक्षा को केवल उपदेश की तरह नहीं मानते थे, यानी शिक्षा को आत्मसात कर लेना चाहते थे, हमेशा शिक्षित रहना चाहते थे। उनके पिताजी कमज़ोर छात्रों को घर पर ला करके पढ़ाया करते थे, जिनके पढ़ाए हुए छात्र आज भी ऊंचे ओहदों पर लगे हुए थे। मनु भंडारी के पिताजी दरियादिल, कोमल स्वभाव, संवेदनशील के साथ साथ क्रोधी और अहमवादी थे, यानी थोड़ा अहम रखते थे। एक बहुत बड़े आर्थिक झटके ने उन्हें अंदर तक हिला दिया था। वे इंदौर छोड़कर अजमेर आ गए थे। यहाँ उन्होंने अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश तैयार किया। शब्दकोश जो है वो डिक्शनरी को कहते हैं, जिसमें उन्होंने अंग्रेजी से हिंदी करके एक डिक्शनरी बनाई। यह पहली तरह का शब्दकोश था जिसने उन्हें प्रसिद्धि तो बहुत दिलाई, लेकिन धन नहीं मिला, यानी पैसे नहीं मिले, जिसके कारण उनकी स्थिति जो थी फाइनेंशियली कमज़ोर हो गई थी। उनके सकारात्मक पहलू जो थे इस आर्थिक स्थिति के कारण खराब हो गए थे और गिरती आर्थिक स्थिति में अपने बच्चों को वो भागीदार बनाना नहीं चाहते थे। आरंभ से अच्छा देखने वाले पिताजी के लिए ये दिन बड़े मुश्किल थे, कष्टदायक थे। इससे उनका स्वभाव क्रोधी हो गया था। उनके क्रोध का भाजन हमेशा मनु भंडारी की माँ बनती थी। जब से उन्होंने अपने लोगों से ही धोखा खाया था तो उनका स्वभाव शकी हो गया था, यानी कि वो हर प्रत्येक व्यक्ति को शक की निगाह से देखते थे।
लेखिका अपने पिताजी को याद करके बताती है कि उसमें उसके पिताजी के कितने गुण और अवगुण आए हैं। उनके व्यवहार ने सदैव लेखिका को हीनता का शिकार बनाया। लेखिका का रंग काला था, यानी कि उनकी सिस्टर का रंग गोरा था और उनका खुद का रंग काला था। शरीर से वह दुबली पतली थी, तो पिताजी को गोरा रंग पसंद था। उससे बड़ी बहन सुशीला गोरे रंग की थी, इसलिए वह पिताजी की चहेती थी। पिताजी हर बात पर उसकी तुलना सुशीला से किया करते थे, जिससे उसमें हीन भावना घर कर गई। वह हीन भावना उसमें आज तक नहीं निकली थी। आज भी वह किसी के सामने खुलकर अपनी तारीफ सुन नहीं पाती। लेखिका को अपने कानों पर विश्वास ही नहीं होता कि उसने लेखिका के रूप में इतनी उपलब्धियां हासिल कर ली हैं। लेखिका पर अपने पिता का पूरा प्रभाव था। उसे अपने व्यवहार में कहीं ना कहीं अपने पिता का व्यवहार दिखाई देता था। दोनों के विचार सदैव आपस में टकराते रहते थे। समय मनुष्य को अवश्य बदलता है, परंतु कुछ जड़ें इतनी गहरी होती हैं कि वे अपने स्थान से हिलती नहीं। पिता से विपरीत स्वभाव की लेखिका की माँ थी, यानी माँ का स्वभाव उनसे डिफरेंट था। वे हर समय सबकी सेवा में तत्पर रहती थी। पिताजी की हर कमजोरी माँ पर निकलती। वे हर बात को अपना कर्तव्य मानकर पूरा करती। लेखिका और उसके दूसरे भाई बहनों का माँ से विशेष लगाव था, परंतु लेखिका की माँ उसका आदर्श कभी नहीं बन पाई। लेखिका 5 भाई बहनों में सबसे छोटी थी। उसकी बड़ी बहन की शादी हो चुकी थी। लेखिका को उसकी शादी की कुछ यादें बाकी थी, यानी उसकी यादों में धुंधले रूप से उसकी शादी याद थी। घर के आंगन में उसको खेल में उसकी सात बहन सुशीला ने दिया। दोनों बचपन के वे सभी खेल खेलती थी जो सभी बच्चे खेलते हैं। दोनों अपने भाइयों के साथ लड़कों वाले खेल भी खेलती थी, परंतु उनके खेल का दायरा घर का आंगन था, यानी अपने वो घर के चार दीवारी से बाहर नहीं जा सकती थी और उनके घर में लड़कों को कहीं भी आने जाने की इजाज़त थी, यानी लड़के बाहर आ जा सकते थे। उस समय घरों का आंगन अपने घर तक सीमित नहीं था, वे पूरे मोहल्ले के घरों के आंगन तक आ जा सकती थी। उस समय मोहल्ले के सभी घर एक दूसरे के परिवारों का हिस्सा होते थे।
लेखिका को आज की फ्लैट वाली ज़िंदगी असहाय लगती है। उसे लगता है कि उसको उसकी दर्जनों कहानियों के पात्र उसी मोहल्ले के हैं जहां उसने अपना बचपन और यौवन व्यतीत किया था। उस मोहल्ले के लोगों की छाप उसके मन पर इतनी गहरी थी कि वह किसी को भी अपनी कहानी या उपन्यास का पात्र बना लेती थी और उसे पता भी नहीं चलता था। उस समय के समाज में लड़की की शादी के लिए योग्य आयु 16 वर्ष और मैट्रिक तक शिक्षा प्राप्त करना समझी जाती थी। उसकी बहन सुशीला की शादी 1944 में हो गई थी। उसके दोनों बड़े भाई पढ़ाई के लिए बाहर चले गए थे। सबके चले जाने के बाद लेखिका को अपने व्यक्तित्व का एहसास हुआ। उसके पिताजी ने उसे कभी घर के कार्यों के लिए प्रेरित नहीं किया। उन्होंने सदा उसे राजनीतिक सभाओं में अपने साथ बैठाया। वे चाहते थे कि उसे देश की पर्याप्त जानकारी होनी चाहिए। उस समय देश में भी बहुत कुछ घटनाएं घटित हो रही थी। चारों तरफ आज़ादी की लहर दौड़ रही थी। लेखिका की आयु कम थी, फिर भी उसे क्रांतिकारियों और देशभक्तों, शहीदों की कुर्बानियां रोमांचित कर देती थी। 10वीं कक्षा तक तो लेखिका को जो भी साहित्य मिला उसे पढ़ लेती थी, परंतु जैसे ही 10वीं पास करके कॉलेज में फर्स्ट ईयर में गई, वहाँ हिंदी की अध्यापिका शीला अग्रवाल ने उनका वास्तविक रूप में साहित्य से परिचय कराया। वे स्वयं उसके लिए किताबें चुनती और उसे पढ़ने को देती। उन विषयों पर शीला अग्रवाल लेखिका से लंबी बहस करती थी। इससे उसके साहित्य का दायरा बढ़ा। लेखिका ने उस समय के सभी बड़े बड़े लेखकों के साहित्य को पढ़कर समझना प्रारंभ कर दिया था। अध्यापिका शीला अग्रवाल की संगति ने उसका परिचय मात्र साहित्य से ही नहीं अपितु घर से बाहर की दुनिया से भी कराया। पिताजी के साथ आरंभ से ही राजनीतिक सभाओं में हिस्सा लेती थी, परंतु उन्होंने उसे सक्रिय राजनीति में भाग लेने के लिए प्रेरित किया। उस समय सन 1946-47 में देश का वातावरण इस प्रकार था कि कोई भी व्यक्ति अपने घर में चुप नहीं रह सकता था। अध्यापक शीला अग्रवाल की बातों ने उसकी रगों में जोश भर दिया था। वह देश की स्वतंत्रता के लिए लड़कों के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने लगी, परंतु उनके पिताजी को यह बात अच्छी नहीं लगती थी। वे दोहरे व्यक्तित्व के स्वामी थे। वे आधुनिकता के समर्थक होते हुए भी दकियानूसी विचारों के थे। एक ओर तो वे मन्नू को घर में हो रही राजनीतिक सभाओं में भाग लेने के लिए प्रेरित करते, तो दूसरी ओर घर से बाहर की राजनीतिक उथल पुथल में उनका भाग लेना उन्हें अच्छा नहीं लगता था। यहाँ पर दोनों पिता बेटी के विचारों में टकराहट होने लगी। दोनों के बीच में विचारों की टकराहट राजेंद्र से शादी होने तक चलती रही थी। लेखिका के पिताजी की सबसे बड़ी कमजोरी यश की चाहत थी। उनके अनुसार कुछ ऐसे काम करने चाहिए जिससे समाज में प्रतिष्ठा और सम्मान हो। उनकी इसी चाहत ने लेखिका को उनकी क्रोध का भाजन बनने से बचाया था। एक बार कॉलेज से प्रिंसिपल का पत्र पिताजी के नाम आया। उन्होंने उसके बारे में बातचीत करने के लिए बुलाया था। पिताजी को बहुत क्रोध आया, लेकिन जब कॉलेज से लौटे तो बड़े खुश थे। उन्होंने बताया कि
बताया कि उसका कॉलेज में बहुत दबदबा है। सारा कॉलेज उसके एक इशारे पर खाली हो जाता है। वे तीन लड़कियां हैं जिन्होंने कॉलेज चलाना मुश्किल कर रखा था। पिताजी को प्रिंसिपल की बातें सुनकर गर्व हुआ कि उनके घर में एक ऐसा नेता है जो सभी को एक आवाज़ में अपने साथ चलने के लिए प्रेरित कर सकता है।
पिताजी के मुंह से अपने लिए प्रशंसा सुनकर उसे अपने कानों और आंखों पर विश्वास नहीं हुआ था। ऐसे ही एक और घटना उनके साथ हुई थी। उन दिनों आज़ाद हिंद फौज का मुकदमा चल रहा था। सभी स्कूल कॉलेजों में हड़ताल चल रही थी। सारा युवा वर्ग अजमेर के मुख्य बाजार के एक चौराहे पर इकट्ठा हुआ। वहाँ सभी ने अपने अपने विचार बताए। लेखिका ने भी अपने विचार सभी लोगों के सामने रखे। उसके विचार सुनकर उसके पिताजी के मित्र ने आकर पिताजी को उसके बारे में उल्टी सीधी बातें कह दी, जिसे सुनकर पिताजी आग बबूला हो गए। वे सारा दिन माँ पर कुछ न कुछ बोलते रहे। रात के समय जब वह घर लौटी तो उसके पिता के पास उनके एक अभिन्न मित्र अम्बालाल जी बैठे हुए थे। डॉक्टर अम्बालाल जी ने मनु को देखते ही उसकी प्रशंसा करनी शुरू कर दी, यानी उसकी तारीफ़ करना शुरू कर दिया। वे उसके पिताजी से बोले कि उन्होंने मन्नू का भाषण नहीं सुनकर अच्छा नहीं किया। मनु ने बड़ा ही अच्छा और ज़ोरदार भाषण दिया। पिताजी यह सुनकर बड़े खुश हुए। उनके चेहरे पर गर्व के भाव थे। बाद में उसे उसकी माँ ने दोपहर में पिताजी के क्रोध वाली बात बताई तो उसकी सांस में सांस आई।
लेखिका आज अपने अतीत में देखती है कि उसे यह समझ नहीं आता कि क्या वास्तव में उसका भाषण जोरदार था या फिर उस समय के समाज में किसी लड़की द्वारा उपस्थित भीड़ के सामने निसंकोच रूप से धुआंधार बोलना ही सब पर अपना प्रभाव छोड़ गया था। यानी कि वो खुलकर बोली थी, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण था या वास्तव में उसका भाषण अच्छा था, ये लेखिका को समझ में नहीं आया। परंतु लेखिका के पिताजी कई प्रकार के अंतर्विरोधों में जी रहे थे। वे आधुनिकता और पुराने विचारों के समर्थक थे। उनके यही विचार कई प्रकार के विचारों के विरोध का कारण बनते थे। मई 1947 में उनकी अध्यापिका शीला अग्रवाल को कॉलेज से निकाल दिया गया था। उन पर आरोप था कि वे कॉलेज की लड़कियों में अनुशासनहीनता फैला रही थी। लेखिका के दो और लड़कियों को थर्ड ईयर में दाखिला नहीं दिया गया। कॉलेज में इस बात को लेकर खूब शोर शराबा हुआ। जीत लड़कियों की हुई, परंतु इस जीत की खुशी से भी ज़्यादा एक और खुशी प्रतीक्षा में थी। वह उस शताब्दी की सबसे बड़ी उपलब्धि थी। उस समय भारत 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ था।